सुशान सिंग राजपूत डेट केस में ड्रग्स एंगल की बाद सामने आने के बाद से बॉलिवुड में ड्रग्स को लेकर बहस तेज चल रही है ड्रग्स केस में डीपी का पादुकोन सारा अलिखान और शद्धा कपूर जैसी अभिनेत्रियों का नाम सामने आ चुका है और इनसे पूछताज भी हो चुकी है बॉलिवुड के कई सेलिप्स ड्रग्स को लेकर अपना पक्ष रख रही है और अब अक्षे कुमार ने भी एक वीडियो जारी कर इस मामले में अपना रियाक्शन दिया है अक्षे ने इस वीडियो में कहा है कि बॉलिवुड से जुड़े सभी लोग ड्रक्स नहीं लेते और उनके इस बयान को कई बॉलिवुड हस्तियों ने सपोर्ट किया है अक्षे ने कहा कि ऐसा नहीं है कि बॉलिवुड में ड्रक्स की प्रॉब्लम नहीं है लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि सभी लोग ड्रग्स लेते हैं अक्षे के इस स्टेटमेंट पर सोशल मीडिया यूजर्स ने उन्हें ट्रोल किया है और वो अक्षे के इस वीडियो का विरोध कर रही है ट्विटर पर एक कैंपेंट चलाई गई है जिसमें अक्षे की अपकमिंग फिल्म लक्ष्मी बॉम को बैन करने की मांग की गई है और इसके लिए बैन लक्ष्मी बॉम हैश्टेग यूज किया जा रहा है जो की काफी ट्रेंड भी कर रहा है अक्षे के बयान को लेकर लोगों का कहना है कि अक्षे की फिल्म का बहिशकार किया जाना चाहिए इस वीडियो में अक्षे ने हाथ जोड कर विंती की कि बॉलिवुड इंडस्ट्री को बदनाम दुनिया जैसी नजरों से ना देखा जाए तो आएए देख लेते हैं कि इस वीडियो में अक्षे ने क्या कुछ कहा आज थोड़े भारी दिल से आपसे बात कर रहा हूँ पिछले कुछ हफतों में बहुत सारी बाते आई मन में कहने के लिए लेकिन हर तरफ इतनी negativity है कि समझ में नहीं आता है कि क्या बोलू किस से बोलू कितना बोलू देखे स्टार्स बले ही हम कहलाते हैं लेकिन बॉलीवुड को आपने अपने प्यार से बनाया है हम सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं हैं हमने फिल्मों के जरिये हमारे देश के कल्चर हमारी वैल्यूज को दुनिया के हर कौने तक पहुँचाया जब-जब जब-जब हमारे देश की जनता के सेंटिमेंट्स की बात आई जो भी जैसा भी आप महसूस कर रहे थे इतने सालों से फिल्मों ने उसे ही दिखाने की कोशिश की है चाहे वो एंगरी यंग मैन वाला अक्रोश हो या फिर करप्शन हो गरीबी हो बेरोजगारी हो हर इशू को सिनिमा ने अपने तरीके से दिखाने की कोशिश की है ऐसे में अगर आज आपके सेंटिमेंट में गुस्सा है तो वो गुस्सा भी हमारे सर माते पर है सुशान सिंग राजपूत की सड़न डेथ के बाद से ऐसे बहुत से इशूस सामने आए हैं जिन्होंने हमें भी इतना ही दर्द दिया है जितना आप सब को और इन मुद्दों ने हमें अपने खुद के गिरेबान में चापने को मजबूर किया है हमारी फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी बहुत सी खामियों को देखने को मजबूर किया है जिन पे ध्यान जाना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है जैसे नर्कॉटिक्स और ड्रग्स के बारे में आजकल बात हो रही है मैं आज दिल पे हाथ रखके कैसे आप से जुट बोल दू कि ये प्रॉब्लम एग्जिस्ट नहीं करती जरूर करती है वैसे ही जैसे हर इंडस्ट्री पर हर प्रोफेशन में होती होगी पर हर प्रोफेशन का हर इंसान उस प्रॉब्लम में इंवॉल्ड हो ऐसा ऐसा नहीं हो सकता ऐसा थोड़ी होता है ड्रग्स इज लीगल मैटर और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी लॉइ एंफोर्स्मेंट अथॉरिटीज और कोर्स इस पर जो भी जाच जो भी एक्शन ले रही है वो बिलकुल सही होगा और मैं ये भी जानता हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री का हर इंसान उनके साथ पूरी तरह कॉपरेट करेगा पर प्लीज हाच जोड़के कहता हूँ ऐसा तो मत करो ना कि पूरी की पूरी इंडस्ट्री को एक ही बदनाम दुनिया जैसी नजरों के साथ देखने लगो ये सही नहीं है ये तो गलत है ना मुझे परस्नली हमेशा से मीडिया की ताकत में बहुत विश्वास रहा है लोगों को ना आवाज मिलेगी ना इंसा मैं मीडिया से तहे दिल से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वो अपना काम अपनी आवाज उठाना जारी रखे लेकिन प्लीज थोड़ा सेंसिटिव नी क्योंकि एक नेगेटिव न्यूज किसी इंसान के सालों की रेपूटेश और आखिर में आप पैंस आप लोगों को मेरा यही मेसेज है कि यार आप सब नहीं तो हमें बनाया है आपका विश्वास जाने नहीं देंगे अगर आपको कोई नाराज़गी है तो हम और महनत करेंगे अपनी खामियों को दूर करने की आपका प्यार और विश्वास जीत के रहेंगे यार आप हो तो हम हैं बस साथ निभाए रहना साथ बनाए रखना बस थैंक यू थैंक यू गाई झाल से युटा करिके बस जीत अपका बस साथ ने obvious किस अगे यू जू थाँ बससे हैं तो हम हैं